पूरे प्रदेश में नाके बंदी कर दी गई है पूरे प्रदेश में नाके बंदी कर दी गई है आपके बता दी कि इस गैंग बॉर में प्राइवेट कोचिंग संस्थान में कोचिंग करने आई चात्रा के पिता की भी मौत हो चुकी है चात्रा नागौर जिले के छोटी खाटू थाना इलाके की रहने वाली है वो सीकर में एक निजी कोचिंग संस्थान में नेट की तयारी कर रही थी यहां एक निजी होस्टल में रह भी रही थी उसके पिता चात्रा से मिलने के लिए सीकर आय थे उन्होंने कोचिंग संस्थान के पास अपनी गाड़ी भी खड़ी कर रखी थी राजुठेट पर फायरिंग कर अपरादी भाग रहते और भागते हुए अपरादियों ने चात्रा के पिता से गाड़ी की चाबी छिनने की कोशिश की जब लड़की के पिता ने चाबी नहीं दी तो आरोपियों ने लड़की के पिता पर फायर कर दिया जिससे नागौर जिले के छोटू खाटू निवासी तारा चंद की मौत हो गई बदमाश उनकी सफेद रंकी कार लेकर फरार हो गए तो है राजस्तान के जुझनु जिले के बगोली नदी के किनारे के पास तलाशी अभियान जारी है साथी खेतरडी बुहाना और नवलगर शेतर के गाउं में सर्ज उपरेशन चल रहा है बगोली नदी तट के पास एक कार बरामद हुई है पुलीस को अंदेशा है कि आरोपी यहीं आसपास शिपे हो सकते हैं इन इलागों में सीकर और जुझनु पुलीस के सौ से ज़्यादा पुलीस कर्मी डेर डाल कर बैठे हुए है जानकारी के मताबिक सीकर जिले के निमका धाना शेतर में राजु ठेठ हत्याकान के आरोपियों ने अपनी गाड़ी बदल ली थी यहां भी आरोपियों ने फाइरिंग की निमका थाना बहरोड हरियाना सीमा के बहुत करीब है जिस गाड़ी को बदमाशों ने निमका से बदला उस क्रेटा का नंबर आरचे 45 CH 1786 बताय जा रहा है इस गैंग बॉर के बाद सीकर जिले में बदमाशों की गिरफतारी की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन शुरू हो चुका है कल्यान अस्पताल के मुर्दा घर के बाहर लाड़ून विधायक मुकेश भाकर और रजस्थान विश्विद्याले के अध्यक्ष निर्मल चौतरी के निर्दित्व में बड़ी संख्या में लोग धरने पर बैठ गये हैं विधायक भाकर ने कहा कि हम लोग पुलीस की जांस से बिलकुल संतोष नहीं है पुलीस अभी तक बदमाशों को बकड़ने में नाकाम रही है जिस तरह से ये घटना हुई है और बदमाशों का फायर करते हुए जो वेडियो सोशल मेडिया पर वाइरल हो रहा है उसे देखकर कौन अभिवावक अपने बच्चों को यहां पर पढ़ने के लिए भेचेगा ये घटना सीकर पर एक धबबा है आपको बता दे कि मृतक ताराचंद की बेटी सीकर इस तरह जिस कोचिंग संस्थान में पढ़ाई करती है उसने छात्रा को मुफ्त कोचिंग देने की घोशना की है संस्थान के डारेक्टर ने एलान करते हुए कहा है कि मृतक के परिवार का कोई भी बच्चा सी एलसी में कोचिंग लेने आएगा तो भी उसे निशुल को कोचिंग दे जाएगी राजो ठेट की हत्या के तार गैंक्टर लॉरेंस विस्नोई और काला जठेडी गैंक से जुड़ रहे हैं इसे पुलिस एंकाउंटर में मारे गैंक्टर आननपाल की मौत का बदला कहा दा रहा है यह सत्यकाण के जिम्मेदारी फिस्टर शिटर रोहिद गोदारा के खिलाब राजस्तान के अलग-अलग ठानों में गंभीर धाराओं के तहट कई आपराथिक मामले धर्श है